नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार की राजनीति में और बिहार के राजनीतिक दलों के अंदर खासकर महाभारत दिख रही है। हर राजनीतिक दल के अंदर कमोबेश महाभारत है। खासकर बड़े राजनीतिक दल जो हैं बिहार के, उन दलों के अंदर जो महाभारत छिड़ी हुई है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। अंदर का अंतरकलह, अंदर का पावर वार सब कुछ सतह पर आ गया है, सब कुछ सबके सामने है। लेकिन मौजूदा वक्त में बात करेंगे आरजेडी में, आरजेडी के महाभारत की। आरजेडी में जो महाभारत चल रहा था वो मौजूदा वक्त में शांत है। और महाभारत किसकी वजह से चल रहा था? तेज प्रताप यादव, बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव के तेवर बहुत गर्म थे। और महाभारत का जिक्र बार बार इसलिए क्योंकि महाभारत की जो लाइनें हैं, महाभारत में जो जिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया, महाभारत को लेकर जिन कविताओं का खासकर तेज प्रताप यादव ने लिखा, दिनकर की वो कविता पोस्ट की कि दो न्याय अगर तो आधा दो, पर यदि इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला था, जो था असाध्य साधने चला था। ये तमाम कविता, ये लाइनें तेज प्रताप यादव ने लिखी थी। और इसके बाद इसके मायने निकाले गए कि तेज प्रताप यादव हिस्सेदारी चाहते हैं, सत्ता में हिस्सेदारी चाहते हैं, पार्टी के अंदर हिस्सेदारी चाहते हैं। कई तरह का मतलब उनके इस पोस्ट का निकाला गया। लेकिन तेज प्रताप यादव राजनीतिक रूप से सक्रिय हैं। दिल्ली से लौटने के बाद, पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के बाद, और एक बार आरजेडी दफ्तर भी गए थे और बिल्कुल फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं। लेकिन उस तरह से उनके तेवर ऐसे नहीं हैं जो लालू यादव और तेजस्वी यादव और आरजेडी की मुश्किलें बढ़ाएं, आरजेडी की फजीहत बढ़ाए। तो वहाँ जो महाभारत की आहट सुनाई दे रही थी वो फिलहाल शांत पड़ गया है। लेकिन JDU आरजेडी के अंदर महाभारत क्यों चाहती है? JDU लालू परिवार के अंदर महाभारत क्यों चाहती है? ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। JDU के नेता ने नसीहत दी है तेज प्रताप यादव को कि हक के लिए लड़ना पड़ता है और अगर हक के लिए लड़ाई नहीं होती तो महाभारत कैसे होती। दरअसल तेज प्रताप यादव ने एक पोस्ट किया था और लिखा था कि अहंकार मानव और समाज का इतना बड़ा शत्रु है जो संपूर्ण जाति के कष्ट का कारण और अंततः विनाश का द्वार बनता है। महाभारत में अक्सर जिन शब्दों का इस्तेमाल, जिन लाइनों का इस्तेमाल होता है, तेज प्रताप यादव उसी को ट्वीट कर रहे हैं और उसके जरिए अपनी बात कह रहे हैं। और क्या कहना चाह रहे हैं तेज प्रताप यादव, स्पष्ट तौर पर तो हम अभी नहीं कहेंगे, लेकिन जो भावार्थ होते हैं, तेज प्रताप अगर महाभारत की लाइनों को कोट करते हैं तो उसके जो भावार्थ होते हैं वही हम बताते हैं, दिखाते हैं। तो तेज प्रताप यादव ने ये लिखा और इसके बाद JDU के नेता अजय आलोक की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने लिखा है तेज प्रताप यादव को कोट करते हुए, उनके बयान को कोट करते हुए कि सच्चाई का बोध मनुष्य को प्रभु के दर्शन करवाता है। आप हमेशा प्रभु के करीब रहते हैं, इसलिए यह सत्य वचन है। लेकिन एक सच्चाई यह भी है कि हक के लिए लड़ना पड़ता है, नहीं तो महाभारत नहीं होता। आगे आप खुद समझदार हैं। तो क्या तेज प्रताप यादव को महाभारत की सलाह दे रहे हैं JDU नेता अजय आलोक? जैसे JDU नेता अजय आलोक ने लिखा है तेज प्रताप यादव के लिए कि आगे आप खुद समझदार हैं, वैसे मैं आप दर्शकों के लिए कह रहा हूं कि JDU तेज प्रताप यादव को महाभारत करने की सलाह दे रही है, नहीं दे रही है। इस बयान से आप समझिए, अजय आलोक के ट्वीट से समझिए, आगे आप खुद समझदार हैं। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। इस अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, हमारे Facebook Page को फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए।